नमस्कार, मैं स्वीटी और आप देख रहे हैं NBC 24। दरअसल बता दें कि कोलकाता में रेप के बाद हत्या के मामले को लेकर लगातार पश्चिम बंगाल में अराजकता का माहौल कायम हो चुका है। इसको लेकर लगातार बता दें कि पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी को लेकर भी लगातार उनके इस्तीफे की मांग की जा रही है। और ऐसे में बता दें कि पटना यानी कि राजधानी पटना में उनको लेकर मामला यानी कि केस दर्ज किया गया था, शिकायत दर्ज की गई थी। और ऐसे में आपको बता दें कि जिस तरह से ममता बनर्जी जो हैं कहीं ना कहीं बयानबाजी जो कर रही हैं वो कहीं से भी उचित नहीं है। उसको लेकर बिहार में भी अब गुस्सा फूट पड़ा है और उनके खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है। ऐसे में आपको बता दें कि बिहार के पटना में पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है। जानकारी के अनुसार ममता बनर्जी ने बिहार को लेकर आपत्तिजनक बयान दिया था। पटना के गांधी मैदान थाना में लिखित शिकायत दर्ज की गई है। दरअसल आपको बताते चले कि ममता बनर्जी के द्वारा दिए गए आपत्तिजनक बयान को लेकर पटना के गांधी मैदान थाने में लिखित शिकायत दर्ज कराई गई है। भाजपा युवा मोर्चा के प्रदेश प्रवक्ता कृष्ण सिंह कल्लू के द्वारा ममता बनर्जी के खिलाफ यह शिकायत की गई है। दरअसल पश्चिम बंगाल के एक सार्वजनिक मंच से ममता बनर्जी ने यह बयान दिया था कि अगर बंगाल जलेगा तो देश दिल्ली, असम, बिहार जलेगा। ऐसे में ममता बनर्जी के बयान को लेकर आवेदन में कहा गया है कि यह बयान पूरी तरीके से गलत भाषा है। कानूनी रूप से असंवैधानिक पद पर रहते हुए और असंवैधानिक बातों का प्रयोग करना पूरे देश के आम जनमानस की भावनाओं को आहत करना और उनके बयान से देश में अप्रिय घटना को न्योता देना है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के ऊपर कड़ी से कड़ी धारा लगाने की मांग की गई है। ऐसे में दरअसल पिछले दिनों पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा भरी सभा में विवादित बयान दिया गया था, जिसको देखते हुए गुरुवार देर रात को पटना के गांधी मैदान में ममता बनर्जी के खिलाफ प्राथमिक दर्ज कराई गई, जिसमें साफ तौर पर कहा गया कि 28 अगस्त 2024 को समय करीब 2 से 3 बजे तक आसपास मैं कृष्ण कुमार कल्लू अपने टेलीविजन के राष्ट्रीय हिंदी न्यूज चैनल रीजनल चैनल पर समाचार देख रहा था कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा एक कार्यक्रम के दौरान अपने मंच पर संबोधित करते हुए आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग किया गया था। ऐसे में उन्होंने ममता बनर्जी भरी सभा में मंच से कहा था कि अगर बंगाल चलेगा तो असम, दिल्ली और बिहार चलेगा। यह एक कानूनी रूप से संवैधानिक पद पर रहते हुए और असंवैधानिक बातों का प्रयोग करना पूरे देश के आम जनमानस के भावनाओं का आहत करना है। इनके बयान से देश में अप्रिय घटना को न्योता देना है। इसलिए मैं प्रशासन से अनुरोध करता हूं कि इस पूरे बयान की जांच कर उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की कृपा की जाए। हम ऐसे में आपको बता दें कि खुले मन से कहीं ना कहीं ममता बनर्जी का ये टिप्पणी पूरे देश में आक्रोश का माहौल हो गया है। जब से ममता बनर्जी ने कहा है कि दिल्ली जलेगा, असम जलेगा तो बिहार भी जलेगा, ऐसे में कहीं ना कहीं इस टिप्पणी को लेकर अब पटना में उनके खिलाफ प्राथमिक दर्ज कराई गई है। ऐसे में जो प्रवक्ता, भाजपा के प्रवक्ता जो कृष्ण कुमार कल्लू हैं, उन्होंने इस प्राथमिक दर्ज कर, करवाया है। ऐसे में गांधी मैदान के थाने में ये प्राथमिक दर्ज करवाई गई है। ऐसे में बता दें कि दरअसल जिस तरह से कोलकाता रेप केस के मामले को लेकर कहीं ना कहीं पूरे देश भर में उबाल है और लगातार ममता बनर्जी से इस्तीफे की मांग की जा रही है। ऐसे में ममता बनर्जी के जुबान से इस तरह की टिप्पणी करना उचित नहीं है, क्योंकि एक कहीं ना कहीं इतने बड़े पद पे होते हुए इस तरह की बातें शोभा नहीं देती है। कहीं ना कहीं जिस तरह से उन्होंने बयान दिया है कि बिहार जलेगा, असम जलेगा, दिल्ली जलेगा, इसको लेकर अब देश भर में कहीं ना कहीं आक्रोश का माहौल कायम हो चुका है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे NBC 24। धन्यवाद।